Welcome to Zaina's channel. आज हम मक्के के दाने और मखाने की सब्ज़ी बनाएँगे। इस सब्ज़ी में प्याज, लहसुन नहीं डालेंगे। सबसे पहले एक कढ़ाई में एक छोटा चम्मच घी गरम करेंगे और गरम घी में मखाना भुनेंगे।
मखाने कुरकुरे हो जाएँगे तब तक भुनेंगे।
अब एक मखाना लेंगे और तोड़ेंगे। देखो मखाना आसानी से टूट गया, मतलब मखाना भुन गए। और अभी एक बाउल में निकाल लेंगे। मखाना खाने से हड्डियाँ मजबूत बनती हैं, ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल में रहता है, ये बीपी को भी कंट्रोल करता है। मखाने में कैल्शियम, मैग्नीशियम, प्रोटीन और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अब मिक्सर के जार में दो कटे हुए टमाटर, दो हरी मिर्च, आधा इंच टुकड़ा अदरक का लेंगे और छः सात काजू लेंगे और
मिक्सर में पीस लेंगे।
अब कढ़ाई में चार छोटे चम्मच तेल गरम करेंगे। गरम तेल में एक छोटा चम्मच जीरा और एक तेज़ पत्ता डालेंगे।
अभी पिसा हुआ टमाटर वाला मसाला डालेंगे और भुनेंगे। अभी मसाला भुन गया है और इसमें सूखे मसाले डालेंगे।
आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर,
एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर,
एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे और मसाला मीडियम गैस पर भून लेंगे। मसाला भुन गया है। अब एक गिलास पानी डालेंगे। अब एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी इस सब्ज़ी में एक बहुत ही अच्छी खुशबू का काम करती है और टेस्ट दुगुना कर देती है। अभी एक कटोरी धोए हुए मक्के के दाने डालेंगे। मक्का में विटामिन ए, बी, ई जैसे पोषक तत्वों के गुण पाए जाते हैं, जो कई स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करते हैं। अभी भुने हुए मखाने डालेंगे और मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा के सब्ज़ी को 10 मिनट तक मीडियम गैस पर पकने देंगे। जब तक सब्ज़ी पकती है तब तक एक कटोरी में दो चम्मच घर पर बनी दूध की मलाई लेंगे और मलाई को फेंटेंगे, जिससे मोटी सी क्रीम बन जाए। अभी सब्ज़ी चेक करेंगे और सब्ज़ी पक गई है। मक्के के दाने फूल गए हैं और मखाने भी गल गए हैं।
अभी फेंटी हुई मलाई डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। मलाई सब्जी में अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक चमचा चलाते रहेंगे और इस सब्जी को दो मिनट और पकाएँगे और उसके बाद गैस बंद कर देंगे।
अभी एक छोटी कढ़ाई में निकाल लेंगे और ऊपर से हरे धनिया की पत्तियाँ छिड़क देंगे। देखो कितनी अच्छी और टेस्टी सब्जी बनी है।
आप भी ये स्वादिष्ट सब्जी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।